तो लास्ट वीडियो में हमने कवर करा था ray optics के मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स और इस वीडियो में मैं आपके लिए लेके आया हूँ Wave optics के मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक, जो कि अगला ही चैप्टर है। Wave optics में कौन कौन से टॉपिक मोस्ट इंपॉर्टेंट है और ये डिलीटेड सिलेबस के बाद का अपडेट है। देखो इस पूरे चैप्टर में मैंने पूरा सिलेबस देखा और पूरा एनालिसिस भी करा, तो आपको सिर्फ तीन टॉपिक कवर करना है। कितने टॉपिक कवर करने हैं? सिर्फ तीन। और इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहना, इसमें भी सब कुछ नहीं पढ़ना, कोई डेरिवेशन, बहुत सारे डेरिवेशन कट चुके हैं जो आपको फालतू में टाइम वेस्ट नहीं करना उस पर। देखो मैं आपको बताना स्टार्ट करता हूँ कौन कौन से तीन टॉपिक। इन तीन टॉपिक तो पढ़ा ही होगा आपने। सबसे पहला है huygen principle, दूसरा है interference और तीसरा है diffraction. बस ये तीन टॉपिक कवर करने हैं आपको। और इसमें भी क्या क्या कवर करना है आपको, सबसे पहले देखो huygen principle में तीन चीजें हैं बस। सबसे पहला है कि आपको स्टेटमेंट याद होनी चाहिए huygen principle की। स्टेटमेंट में तीन चीजें स्पेसिफाई की गई थी, वो स्टेटमेंट याद होना चाहिए। दूसरा है इंपॉर्टेंट में से एक, मैं फिर से कह रहा हूं, law of reflection, law of reflection को प्रूव करना है बाय huygen principle. और तीसरा और लास्ट इसी का भाई रिफ्लेक्शन का भाई रिफ्रैक्शन तो आएगा ही, तो लॉ ऑफ रिफ्रैक्शन भी प्रूफ करना है। ये दोनों प्रूफ हैं किसके बेस पे? huygen principle के बेस में। ये मैं फिर से लिख देता हूं, इनका प्रूफ आपने किया होगा by on the base of Huygens principle, Huygens principle के बेस पे। तो ये दो छोटे छोटे, इतने छोटे छोटे डेरिवेशन जो कि मैं अभी आपको इस वीडियो में बताऊंगा बहुत आसान तरीके से, जिससे आप इजीली सॉल्व कर लोगे इसे। और इसकी बात रही interference और diffraction की, देखो इस बार इसमें से डेरिवेशन काट दिया गया, मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ। interference का डेरिवेशन नहीं करना है, diffraction का डेरिवेशन नहीं करना है। इसमें होना क्या, पता क्या क्या होना चाहिए आपको, तो सिर्फ फॉर्मूले, फॉर्मूले पता होने चाहिए, सारे फॉर्मूले याद होने चाहिए और उस पे बेस्ड न्यूमेरिकल, न्यूमेरिकल यहीं से उठेगा इस चैप्टर में से, न्यूमेरिकल आएगा यहाँ से। और इसके लिए भी मैंने interference और diffraction का कुछ वीक पहले ही एक वीडियो बनाया है जिसमें मैंने सारे इंपॉर्टेंट फॉर्मूले आपको आसान तरीके से रिप्रेजेंट करा है और कुछ न्यूमेरिकल भी प्रैक्टिस कराई है ताकि आपको फॉर्मूले अप्लाई कैसे करने हैं इसका अंदाजा लग जाए। तो मैं डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दे दूंगा और इस वीडियो के एंड में भी आपके पास वीडियो आ जाएगी जिस पर क्लिक करके डायरेक्टली आप ये वाला वीडियो देख सकते हो। तो इसको आप देखोगे प्रीवियस वीडियो से, है ना, प्रीवियस वीडियो से आप देखोगे इसे इस इस वीडियो के खत्म होने के बाद, और आप इजीली टॉपिक क्लियर करके interference और diffraction को कंप्लीट करोगे। तो ये हो गया interference diffraction, जो कि बहुत आसान सा, सिर्फ चार चार फॉर्मूले हैं और कुछ न्यूमेरिकल प्रैक्टिस करनी ताकि फॉर्मूला अप्लाई सीख जाए। अभी हम करेंगे statement, law of reflection, law of refraction और पूरा चैप्टर कंप्लीट। ऐसे ही शॉर्ट नोट और प्रिसाइज सिलेबस बताऊंगा जो आपको बोर्ड के एग्जाम में बहुत ज्यादा हेल्प करने वाला है। तो चलो जल्दी स्टार्ट करते हैं, मैं आपको प्रूफ बताता हूँ सबसे पहले, सॉरी स्टेटमेंट। तो huygen principle का स्टेटमेंट मैंने यही दिखा दिया है आपको, इसमें तीन पॉइंट है, अगर आपको समझ में आता है तो बहुत बढ़िया, नहीं तो सीधे सीधे तीन लाइन तो है, याद कर लेना बस। तो huygen principle का स्टेटमेंट तो यही कंप्लीट होता है, राइट। अब बच गया दो छोटे छोटे डेरिवेशन है, इनके आने के चांसेस हैं क्योंकि बाकी सारे डेरिवेशन कट गए, तो प्रोबेबिलिटी चांसेस है कि यही दो डेरिवेशन आ सकते हैं। ऐसा आएगा कि proof law of reflection by Huygens principle लिखा जाएगा, बाय huygen principle. तो मैं आपको यहाँ पे लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन और सबसे आसान तरीका, शॉर्ट तरीका बताऊंगा, बहुत सा मतलब लेंदी नहीं करेंगे इसको। लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन, देखो लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन जब भी मैं आपसे कहूँ कि प्रूफ करो तो आपको सिर्फ एक काम करना होता है, जो कि है एंगल आई को एंगल आर के बराबर प्रूफ करना है। यही हमारा लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन था, ये हमारा टारगेट है कि हमको ये काम करने का है, ठीक। अब करोगे कैसे? कुछ नहीं, तीन मेन काम करना है। सबसे पहले एक डायग्राम बनाना है, दूसरा ट्रायंगल को कॉन्ग्रुएंट प्रूफ करना है। नाइन्थ टेंथ क्लास में हमने पढ़ा था ना, कॉन्ग्रुएंट प्रूफ करते हैं by S A S by triple S ऐसे करके, है ना। तो वही पहला डायग्राम, फिर ट्रायंगल को कॉन्ग्रुएंट प्रूफ करना है और फिर बाद में ये लिख देना है आंसर, खत्म। इतना सा काम करना है, सिर्फ तीन काम, पहला डायग्राम, फिर कॉन्ग्रुएंट प्रूफ करना है और तीसरा angle I equal to angle R proof हो गया, खत्म। इतना सा बेसिक सा। तो चलो मैं सबसे पहले आपको बताता हूँ डायग्राम कैसे बनाओगे आप। मैं आप लिख देता हूँ डायग्राम। तो डायग्राम में कुछ नहीं करना है, बस एक सरफेस ले लो पहले तो, ऐसे करके एक सरफेस ले लो, ये दिखा दो ऐसे करके लाइन खींच के कि ये रिफ्लेक्टिंग सरफेस है। रिफ्लेक्टिंग मतलब इसमें से रिफ्लेक्शन होगा, कोई टकरा के वापस लौटेगा। अब इसी में दो लाइन खींच लो आप ऐसे करके, दो टिल्टेड लाइन लेके आओ, इनको हम वेव कहते हैं। अब इनको रिफ्लेक्ट कराने के बाद वापस ऐसा करके यहाँ से लौटा दो, पैरेलली, पैरेलली लेके आए, पैरेलली हमने लौटा दिया। अब इसी पे वेव फ्रंट खींचना है, ये वेव्स है, वेव्स में एरो दिखाना कंपलसरी है, ये मिस्टेक्स मत बंद करना वरना नंबर काटते चले जाएंगे वो। तो ये हमने वेव्स बना दी। अब इसी में वेव फ्रंट बनाने हैं। वेव फ्रंट कैसे बनाओगे कि लाइन खींच दो परपेंडिकुलरली, परपेंडिकुलरली ऐसे करके, एक दो, और यहाँ पे ध्यान से खींचना क्योंकि थोड़ा सा ऐसे करके पीला वाला लाइन और सफेद वाला लाइन अलग अलग होना चाहिए आपका। ऐसे करके दिखा दिया, तीन, तीन लाइन खींच दी। इसको नाम लिखना है आपको इंसिडेंट वेव फ्रंट, मैं यहाँ लिख देता हूँ इंसिडेंट, डायग्राम का ही नंबर है main, incident wave front. Labelling नहीं करोगे नंबर काटने के चांसेस बढ़ जाते हैं। और वैसे ही जाते समय कि फिर से एक व्हाइट वाला खींचना है अलग से ऐसे करके, पीले वाले के अंदर अंदर, देखो जो रिफ्लेक्टिंग वेव था उसके अंदर, इसमें भी जो रिफ्लेक्टिंग वेव है ये वाला इसके अंदर, फिर ऐसे करके दो तीन लाइन और खींच दो, ऐसे करके छोड़ दो। इसको कह दोगे ये इंसिडेंट वेव फ्रंट था, ये रिफ्लेक्टेड वेव फ्रंट है। ऐसे करके दो को टारगेट किया और हम लिख देंगे रिफ्लेक्टेड वेव फ्रंट, ऐसे करके हमने लिख दिया, डब्ल्यू वी लिख देता हूं, आप समझ जाना रिफ्लेक्टेड वेव फ्रंट है ये। तो रिफ्लेक्टेड वेव फ्रंट लिख लिया हमने, इंसिडेंट लिख दिया और ये दिखा दिया। अब मेन चीज यहाँ पे है, देखो ट्रायंगल बना रहा हूं मैं, ध्यान से सुनना। एक ये वाला ट्रायंगल नामकरण कर देते हैं इसका, ए, ये बी, ये वाला जो पॉइंट है, ये वाला, ये वाला, ये वाला मैं यहाँ दिखा रहा हूँ, ये है हमारा सी, और ये वाला जो पॉइंट है जिसको मैं हाईलाइट कर रहा हूँ, मैं पीले से हाईलाइट कर देता हूँ आपको, ये जो है हमारे पास ये है डी। तो यहाँ पर दो ट्रायंगल बन रहे होते हैं, अपने को दो ट्रायंगल हाईलाइट करना होता है। आप एक दो बार प्रैक्टिस करोगे समझ जाओगे। देखो सबसे पहले है अपने पास ए, बी और सी वाला ट्रायंगल, यहाँ पे एंगल 90 बना दो। दूसरा ए, डी और बी, यहाँ पे भी एंगल आपको 90 बनाना है, तो मैं छोटा सा यहाँ पे ऐसे करके 90 बना देता हूँ। दो एंगल 90 बन रहा होता है यहाँ कॉर्नर पे, ऐसे याद रखना, थोड़े बहुत गलती हो भी जाती है तो उतना ज़्यादा चेक नहीं होता है। तो अपने नोट्स में एक बार पलट के देखोगे आपको समझ में आ जाएगा। तो दो एंगल 90 बन रहे होते हैं हमारे पास।
इसको आप यहाँ पे एंगल आई मार्क करोगे और इसको आप एंगल आर मार्क करोगे, खत्म, इतना सा। और यहाँ पे नॉर्मल खींच के दिखा देना। देखो स्टार्टिंग में कॉम्प्लिकेट लगेगा आपको, लेकिन ज्यादा मुश्किल नहीं है। दो वेव लेकर आए, दो वेव को लेके चले गए, कुछ लाइनिंग खींची ऐसे करके, ऐसे करके, ऐसे करके, इंसिडेंट वेव फ्रंट और रिफ्लेक्टेड वेव फ्रंट दिखा दिया हमने। उसके बाद आपको बस एंगल मार्क करना है। दो एंगल 90 मार्क होगा, एंगल आई मार्क होगा, एंगल आर मार्क होगा, बस खत्म। इससे ज्यादा कॉम्प्लिकेट नहीं करना है। ये कर दिया आपने, मोस्ट प्रोबेबली चांसेस अगर 3 नंबर का डेरिवेशन है, 2 नंबर तो यही मिल जाते हैं आपको। डायग्राम मेन इंपॉर्टेंट है इसमें। उसके बाद आपको अब ट्रायंगल पकड़ना है। हम लिखेंगे कि इन ट्रायंगल, बहुत आसान काम है, देखो मैं लिख देता हूँ, मैं ऊपर लिख देता हूँ, रुको यहाँ लिखते हैं अपन। मैंने कहा था ना सिर्फ 3 काम करना है। पहला डायग्राम हो गया, दूसरा ट्रायंगल, इन ट्रायंगल कौन कौन सा, तो ए बी और डी ले लो, ए बी डी ऐसे करके हम ए बी और डी, सिर्फ लिखने वाली बात है ये। और ट्रायंगल फिर कौन सा, ए बी और सी, तो ए बी डी लिया हमने एक बार और एक बार ए बी सी लेंगे। ये दोनों ट्रायंगल को कॉन्ग्रुएंट प्रूफ करना है। कैसे, बहुत आसान है। देखो इन दोनों ट्रायंगल में ए बी कॉमन है, है ना, ए बी इसमें भी, ए बी इसमें भी, तो ऐसे लिख दोगे आप कि A B is equal to में A B is equal to में कॉमन, ऐसे करके लिखते थे ना हम बचपन में लिखा करते थे। ये, ये हो गया। दूसरा हमें पता है कि दोनों में एक एक एंगल 90 90 का बन रहा है ना, कौन सा एंगल ए डी बी और एंगल ए सी बी, तो यहाँ लिख देंगे हम एंगल ए सी बी बराबर है एंगल ए डी बी के। देखो अगर याद ना हो, आपको लग रहा है क्या हो रहा है क्या नहीं, तो 2-3 लाइन है, एक छोटा डायग्राम बनाना है, 2-3 लाइन याद कर लो, खत्म, बात ही खत्म। इजकल टू कितना डिग्री हो जाएगा, 90 डिग्री। और अपने नोट्स को एक बार पलट के देख लो, अगर समझ में आए तो ठीक है, नहीं तो 3 लाइन याद करने बस। A B A B common है, ये वाला A C B A D B 90 है, और एक लास्ट लाइन और याद करनी है कि देखो ए से लेके सी तक की दूरी और बी से लेके डी तक की दूरी बराबर होती है, तो मैं लिख दूंगा यहाँ पे ए सी is equal to में बी डी है, is equal to में कितना कोई पूछे तो सीधे सीधे वी टी। ये सिर्फ 3 लाइन मैं तो कहता हूँ याद कर लो कि सिंपल सा डायग्राम में यही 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 लेवलिंग करनी है और ये 3 चीज बतानी है कि एक साइड वी टी के बराबर होता है, एक 90 है और एक साइड है, तो ये कौन सा हो गया, साइड एंगल साइड। तो मैं लिखूंगा यहाँ पे by S A S triangle A B D जो है वो कॉन्ग्रुएंट है किसके, ट्रायंगल ए बी सी के, ऐसे लिख दिया हमने। और इसके जस्ट बाद आंसर लिखना है therefore angle I will also equal to angle R, hence law of reflection proof, खत्म, लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन प्रूफ, इतना सा डेरिवेशन है प्रूफ, ऐसे करके लिख दिया हमने। तो ये एक डेरिवेशन कंप्लीट होगा। देख रहे हो कितने छोटे छोटे हैं, डायग्राम देखना है, ट्रायंगल को प्रूव करना है, आंसर खत्म। अब इसके बाद दूसरा मैं आपको करा देता हूँ लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन, क्योंकि जैसे ही ये पूरा हो गया, देखो अभी आज ही याद कर लेना, बहुत ज्यादा दिन बचे नहीं है बोर्ड के एग्जाम में अपने पास। जो जो मैं बताता जा रहा हूँ, जैसे huygen principle अभी एक बार याद करके लिख के देख लिया, एक बार लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन को समझा और कॉपी में ड्रॉ करके देखा, नहीं हो रहा वापस देखा, फिर ड्रॉ करके देख लिया, ऐसे करके सभी अभी खत्म करते चलो। और इस वीडियो के जस्ट बाद ये वाला interference और diffraction के फॉर्मूले के और क्वेश्चंस के वीडियो देख जरूर लेना, ताकि आज ही एक पूरा चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा, आपके बोर्ड के लिए प्रिपेयर हो जाएगा। तो मैं इसको मिटा के जल्दी से आपको दूसरा भी करवा देता हूँ, जिसमें हम करेंगे लॉ ऑफ रिफ्रैक्शन। एक मिनट, मैं इसको जल्दी जल्दी मिटा देता हूँ। आपको ये सारे नोट्स हमारे टेलीग्राम के चैनल पे भी मिल जाएगा, अगर आपने ज्वाइन नहीं किया तो वहाँ जाके ज्वाइन कर लो। और भी कोई दिक्कत आए तो हम वहाँ पे आपकी पूरी हेल्प कर रहे हैं। इस साल हम बोर्ड के बच्चों के लिए जो जो आप कहोगे, नोट्स चाहिए, वीडियो चाहिए, सब कुछ मिल जाएगा आपको। तो चलो जल्दी से दूसरा करते हैं, लॉ ऑफ रिफ्रैक्शन करेंगे। इसको मैं यहीं मिटा के लॉ ऑफ रिफ्रैक्शन लिख देता हूँ। देखो रिफ्रैक्शन, रिफ्रैक्शन मतलब क्या करना होता है, आपको करना क्या है कि आपको प्रूफ करना है कि जो साइन आई अपॉन में साइन आर होगा, स्नेल्स लॉ की बात करेंगे, वो v1 अपॉन में v2 के बराबर है। जैसे ही कहीं से भी ये मिले आप कह दोगे यही मेरा आंसर है, लॉ ऑफ रिफ्रैक्शन प्रूफ्ड, खत्म। अब देखो इसमें भी सेम सेम तीन काम, कितने काम है, तीन काम। पहला डायग्राम, दूसरा साइन आई और साइन आर निकालना है। देखो जैसे डायग्राम बनाओगे ट्रायंगल बनेगा, ट्रायंगल में एक बार साइन आई यानी परपेंडिकुलर अपॉन में हाइपोटेनियस और एक बार साइन आर फिर से परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस लगा के निकालना और दोनों को डिवाइड करके answer. Diagram, sine I sine R और डिवीजन, खत्म, इतना सा है। तो डायग्राम कैसे बनाओगे, मैंने कहा था ना डायग्राम इंपॉर्टेंट है भाई, इस पूरे डेरिवेशन में डायग्राम ही सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इस बार दो अलग अलग मीडियम ऐसे करके दिखाने हैं। एक बार लिख देना है ये अंदर वाला मैंने डेंसर मान लिया है जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू टू है, ऐसे करके लिख देना है, लेबलिंग करनी है। और बाहर वाला जो है रेयरर मीडियम है, रेयरर जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू वन है। अब इसमें फिर से दो वेव लेके आने जो हम लेके आए थे पिछले वाले में भी, तो ऐसे करके दो वेव लेके आए तिरछे में, तिरछे तिरछे में दो वेव लेके आए। इसको जाना किधर चाहिए था, सीधे सीधे जाना चाहिए था ऐसे करके, है ना। लेकिन जब भी रेयरर से डेंसर जाएगा वेव थोड़ी सी झुक जाती है ना, टुवर्ड इधर की ओर झुक जाती है। तो ऐसे करके लाइन खींचो, नॉर्मल कहते हैं इसको, और थोड़ा सा जाने जिधर जाना चाहिए तो उससे अंदर की तरफ झुका दो ऐसे करके, इसको भी पैरेलली झुका दो, खत्म। ऐसे करके हमने दिखा दिया, इससे ज्यादा कुछ नहीं करना। अब इसमें फिर से इंसिडेंट और रिफ्रैक्टेड वेव फ्रंट बनाने, तो सबसे पहले तो यही बना लिया करो, ये जो लाइन है इससे ही एक लाइन ऐसे करके परपेंडिकुलर खींच दो। दूसरा कहाँ खींचोगे, इससे पकड़ो और एक लाइन परपेंडिकुलर खींचो, लेकिन थोड़ा अंदर की तरफ। देखो ये डिस्टेंस ज्यादा होना चाहिए और यहाँ जो खींचोगे ये डिस्टेंस कम होना चाहिए। रूल है ये कि ये वाला डिस्टेंस कम और ये वाला डिस्टेंस ज्यादा। डायग्राम में सबसे पहले यही चेक किया जाएगा बच्चे ने सही लिखा है कि नहीं, और उसके आगे एक दिखा दो, इसके आगे एक दिखा दो, बस खत्म। जैसे इसी को हाईलाइट कर दिया मैंने, इसको लिख दोगे आप इंसिडेंट है, इंसिडेंट वेव फ्रंट, लेबलिंग कर देना ताकि नंबर ना कटे भाई साहब। और दूसरा ये है हमारे पास refracted wave front, refracted, refracted, refraction है ना, इसलिए रिफ्रैक्टेड वेव फ्रंट बोल देंगे हम इसको। क्लियर है? छोटा सा डेरिवेशन है, जल्दी जल्दी देख लो। अब आपको मार्क करना है, नामकरण कर दो पहले तो। ये हमारा ए वाला पॉइंट हो गया, ये वाला जो है इसको ए कह रहे हैं, ये वाला जो है इसको हम बी कह रहे हैं। तीसरा इस वाले पॉइंट को हाईलाइट करना है सी, चौथा इस वाले पॉइंट को हाईलाइट करना है डी, बस चार। अब देखो दो ट्रायंगल बन रहे होंगे, एक तो ये वाला देखो ए डी और बी वाला ट्रायंगल, ये वाला, ये वाला ट्रायंगल दिख रहा है आपको, ऊपर वाला है ना, इसमें एंगल आई मार्क कर दोगे आप, राइट। और नीचे वाला देखो ए बी और ये वाला सी वाला, ये वाला, इस, इस वाले ट्रायंगल को हम कह देंगे नीचे वाला, और जिसमें हम यहाँ पे एंगल आर मार्क करेंगे, एंगल आई इस साइड, एंगल आर इस साइड। अब एक और चीज, जो यहाँ से लेके डी से लेके बी तक की दूरी है, इसको आप कहोगे V one T, V one T, क्योंकि पहले में स्पीड वी वन होगी। और जो ए से लेके सी तक की दूरी है, ये छोटी वाली, इस दूरी को आप कहोगे वी टू टी, बाहर वाला वी वन, अंदर वाला वी टू, और टाइम सेम है दोनों में, बस खत्म। इतना सा काम करना था आपको, हो गया हमारा डेरिवेशन, मतलब डायग्राम कंप्लीट। इसके बाद दूसरा काम साइन आई साइन आर हम निकालेंगे, हम लिखेंगे यहाँ पे इन ट्रायंगल कौन सा, ए बी डी, ऊपर वाला पहले A B D, A B D में हम क्या निकालेंगे, साइन आई। साइन आई का फॉर्मूला क्या होता है, परपेंडिकुलर अपॉन में हाइपोटेनियस, राइट। साइन का साइन इसी के आगे कर देता हूँ, देखो तो साइन का साइन, आई का आई, साइन आई। परपेंडिकुलर कौन होता है, एंगल के सामने वाला, सामने वाला कौन है, ये दूरी बी से लेके डी तक की, ये किसके बराबर है, वी वन टी। तो आप लिखोगे is equal to में परपेंडिकुलर की जगह में वी वन टी अपॉन में हाइपोटेनियस कौन है, जो ए से लेके बी तक की दूरी, क्योंकि ये एंगल 90 होता है इसलिए इसके जस्ट सामने वाला ए बी लिख दोगे आप। तो यहाँ पे लिख दिया जो बेस वाला है, जो ए बी है, वही मेरा हाइपोटेनियस है, खत्म। दूसरा, अब दूसरे ट्रायंगल में आ जाओ, ट्रायंगल कौन सा, नीचे वाला ए बी और सी है, देखो ए बी और सी नीचे वाला ट्रायंगल है ना, इसमें साइन आर निकालेंगे तो हम लिखेंगे फिर से साइन आर, लिखने की जरूरत है बस, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस ये भी लिख देना, और साइन आर का साइन आर लिखेंगे और इसी के बाद परपेंडिकुलर, देखो परपेंडिकुलर कौन, थीटा के सामने वाला, ये एंगल 90 है याद रखना, ये थीटा के सामने वाला ये वाला है ना, तो ये वी टू टी, सीधे सीधे उसमें वी वन टी, इसमें वी टू टी, डिवाइड में बेस, सॉरी हाइपोटेनस, हाइपोटेनस कौन आएगा, फिर से सेम वाला एंगल के सामने वाला, ये वाला बेस वाला जो लेटा हुआ है ए बी, ऐसे करके हमने ले लिया, ठीक। तो ये हो गया हमारे पास साइन आई निकाल लिया, साइन आर निकाल लिया, बस डिवाइड कर दो बाई डिवाइडिंग, बाई डिवाइडिंग इसको इक्वेशन 1 कह देना, इसको इक्वेशन 2 कह देना, और फिर डिवाइड कर देना by equation, by dividing equation 1 with equation 2, खत्म, इतना सा काम। तो देखो इक्वेशन 1 में कौन है, साइन आई, ये रहा साइन आई है ना, डिवाइड करेंगे किससे, साइन आर से, तो साइन आर लिख दिया हमने ऐसे करके, is equal to में कौन आएगा, वी वन टी, अपॉन में ए बी था और ये कौन था, वी टू टी अपॉन में ए बी। अब कट्टिस कट्टिस खेल लो, आंसर ए बी से ए बी गया, टी से टी गया, तो साइन आई अपॉन में sine are is equal to में क्या बच गया, वी वन बचा, वी टू बचा, तो यानी कि वी वन अपॉन में वी टू, और यही हमें प्रूफ करना था जो मैंने पहले लिख दिया था, है ना। साइन आई अपॉन में साइन are is equal to में वी वन अपॉन में वी टू, आप यही लिख दोगे, hence law of refraction proved, law of refraction proved हो गया हमारा प्रूफ, खत्म। इतना सा छोटा सा डेरिवेशन है और सीधे सीधे एग्जाम में आने के चांसेस हैं, या तो रिफ्लेक्शन वाला या फिर रिफ्लेक्शन वाला। तो ये ये इस, इस पूरे चैप्टर में सिर्फ आपको यही तीन टॉपिक कवर करना है, इससे ज्यादा कुछ मत करना, टाइम वेस्ट होगा आपका, सीधे सीधे बता रहा हूँ। और कुछ ही दिन रह गए एग्जाम में, इसलिए प्रिसाइज सिलेबस ही करना। आज ही अभी इसको याद कर लो, एक बार लिख के देख लो इसे। और दूसरा, इस वीडियो के जस्ट खत्म होते ही, जैसे कि आपको यहाँ पे आ भी गया होगा, आप interference और diffraction देख लो एक बार, ताकि फॉर्मूले और क्वेश्चन प्रैक्टिस हो जाए। देखो कुछ दिन ही बच गए हैं एग्जाम में, तो इसीलिए अभी हार्ड वर्क करने की जरूरत है। आपका मन हो रहा है पढ़ने को, नहीं हो रहा है, कोई फर्क नहीं पड़ता, आपको पढ़ना पड़ेगा, मतलब पढ़ना पड़ेगा, सिलेबस कंप्लीट करना ही पड़ेगा, वरना डर और प्रेशर और क्रिएट होता चला जाएगा। फिर बहुत डर लगेगा कि कहीं फेल ना हो जाए, कहीं कुछ ऐसा ना हो जाए। सबको आ सकता है, चाहे आपने पूरे साल पढ़ाई करा है नहीं पढ़ा है, कि भूलने की टेंडेंसी होती है। इंसान जल्दी, अगर आप रिवाइज नहीं करोगे फ्रिक्वेंटली तो आप भूल जाओगे। इसीलिए थोड़ा सा प्रेशराइज करो, थोड़ा सा पुश करो, बोर्ड याद करो और वीडियोस को देख देख के लिख लिख के प्रैक्टिस कर लो अभी के अभी। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जिसमें मैं आपको एक और चैप्टर का मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक बताऊंगा जो इस साल सिलेबस में आ सकता है। तब तक के लिए बाय बाय।